तिरुभनंतिपुरम की रहने वाली 45 वर्ष ये करमाला मोडेक्स ने पॉलिवुट की दिगज सिंगर अनुराधा पॉडवाल को अपनी मा बताया है। उन्होंने जिला फैमिली अदालत में 67 साल की सिंगर के खिलाफ केस दायर किया है जिसमें 50 करोड रुपए का हरजाना मांगा गया। करमाला की याचिका के मुताबिफ तब वे बमुश्किल 4 दिन की थी जब सिंगर ने उन्हें पालक माता पिता पोनाचन और अगनेस को सौप दिया था। महिला ने कहा कि अनुराधा पोडवाल ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि वे उस समय प्ले बैक स्विंगिंग में व्यस्थी और बच्चे की जिम्मेदारी नहीं उठाना चाहती थी। कर्माला के वगिला निल प्रसाद ने कहा कि कर्माला जिस बच्चपन और जिन्देगी की हगदार थी। उन्हें उस से वन्चित रखा गया। अगर पोडवाल दावे को खारिज करती हैं तो हम को से डियने टेस्ट कराने की मांग करेंगे। कर्माला ने इंडियन एक्सप्रेस से बाचीत में कहा कड़ी पांच साल पहले मेरे पिता ने मरने से पहले सच्चाई बताई। उन्होंने कहा कि मेरी बायोजिकल मा अनुराधा पॉडवाल है। मुझे बताया कि मैं उस वक चार दिन की थी जब उन्होंने मुझे अपने पालक पेरेंट्स को सौप दिया था। पॉनाचन आर्मी में थे और महाराश्ट्र में पदस्थ थे। वे अनुराधा के दोस्त भी थे। बाद में उनका ट्रान सफर के रल हो गया। कर्माला के मुटाबिक इस सच्चाई के बारे में उनकी पालक मा अगनेस भी नहीं जानती थी। पॉनाचन और अगनेस के तीन बेटे हैं। उन्होंने कर्माला को अपनी चौती संतान के रूप में पाला। 82 साल की अगनेस फिलहाल बिस्तर पर हैं और अलजायमर से पीडित हैं। तीन बच्चों की मा कर्माला का कहना है कि पिता द्वारा सच्चाई बताय जाने के बाद उन्होंने सिंगर से कई बार फोन पर संपर्क करने की कोशिश की। लेकिन उन्हें कोई रिस्पॉंस नहीं मिला। कुछ समय बाद उनका नंबर भी ब्लॉक कर दिया गया। कर्माला ने कहा कि हमने इस मुद्धी पर अब कानूनी तोर पर निपटने का फैसला कर लिया है। वे मेरी माँ हैं और मैं उन्हें वापस पाना चाहती हूं। कर्माला के वगिल अनिल प्रसाद के मुताबिर तिरुवंतापुरं के फैमिली कोट ने अनुराधा और उनके बच्चों को 27 चनवरी की सुनवाई के दौरान मौजूद रहने के लिए कहा है।